हेलो फ्रेंड्स, मैं Lalit Papdiwal, graphologist and graphotherapist. आज हम जानकारी लेंगे हैंडराइटिंग के अपर जोन की। अपर जोन क्या होता है? आपके हैंडराइटिंग में जो ऊपर की ओर की लाइंस होती है अल्फ़ाबेट्स में, उसे अपर जोन कहा जाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं इस राइटिंग में एल बी एच, यह जो अल्फ़ाबेट्स है यह अपर जोन के अल्फ़ाबेट्स है। इन्हें ऊपर की ओर की लाइंस होती है। अगर आपके हैंडराइटिंग में यह अपर जोन छोटा हो जाता है, आप स्मॉल लिखते हो, जिसे कि स्मॉल अपर जोन कहा जाता है। आप देख सकते हैं इसमें यह हैव लिखा हुआ है, इसमें एच ए वी ई यह प्रॉपरली आपको दिख रहा है। अगर यही अपर जोन का एच अगर आप स्मॉल लिखते हो, जो कि नेव की तरह दिखता है, यहाँ पर लिखा हुआ है, यह एच एन की तरह दिखता है, ऐसे अगर आप लिखते हो तो आपके हैंडराइटिंग का अपर जोन यह स्मॉल है। हम जानेंगे इसके बारे में, इसका एनालिसिस क्या होता है, ऐसे लोग किस तरह के होते हैं। इन लोगों को नॉलेज थ्रू इजी मीन्स चाहिए। इन्हें ज्ञान, नॉलेज बहुत आसानी से कैसे मिलेगा, इसकी यह सोच में रहते हैं। यह हरदम उसी तरह का काम करते हैं जो इन्हें बहुत आसानी से नॉलेज गेन करेगा। They don't want to take the extra efforts for the intellectual things. Extra कोई भी एफर्ट लेकर यह बौद्धिक क्षमता का जो कार्य होता है वह नहीं करना चाहते हैं। बहुत इजीली जो होगा वही काम यह करना चाहते हैं। दूसरा, they are having lack of understanding his goals, self image और impression they want to make. इन्हें जो इम्प्रेशन लोगों में बनाना है या इनकी खुद की सेल्फ इमेज, इनके गोल्स की इन्हें समझ की कमी होती है। यह अंडरस्टैंड नहीं होता है कि हमें क्या चाहिए, हमें क्या पाना है। यह बहुत छोटे-छोटे गोल्स रखते हैं। इसी तरह इनमें क्रिएटिविटी और इमेजिनेशन की भी कमी होती है। इनकी सोच नॉलेज के बारे में बहुत कम होती है, या जहाँ कहीं इंटेलेक्चुअल बातें होगी, बौद्धिक कार्य या काम करने का काम आएगा, तो वहाँ पर यह लोग उस काम में कम आनंद लेते हैं। They are having very small pleasures in that intellectual works. ऐसे ही अलग-अलग जोन्स के बारे में या आपके हैंडराइटिंग के अलग-अलग स्ट्रोक्स के बारे में हम हरदम आपको जानकारी देते रहेंगे। इसके लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहिए और इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।